हाई आज मैं बात करने वाला हूँ फेक जॉब इंटर्व्यू कॉल्स या ज्वानिंग लेटर की आप कैसे बच सकते हैं इस प्रॉट से कुछ दिनों पहले मेरे पास में गो इंडिगो एर्वेज की ओर से एक इंटर्व्यू का मेल आया सब्जेक्ट था HRM कंसेंट एवीएशन इंडिगो एर्वेज सेकंड बैच इसमें एक अटेश्मेंट है लेटेस्ट HRD अपडेट के नाम से और इसके ठीक नीचे एक छोटा सा मैटर लिखा हुआ है इसमें एक इंडिगो एर्वेज यूर एप्लिकेशन नंबर डास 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 चो एक फॉर्मल मेल होता है उस तरह से में लिखा हुआ है इसमें वैकेंट सीड दी हुई है 108 for the technical and 175 were non-technical experience दिया हुआ है 0-20 साल का job location in New Delhi, Pune, Bangalore, Chennai, Mumbai, Kolkata and other industrial cities in India इसमें salary जो बताई गई है वो 22,000 से लेके 1,8,000 रुपय तक है जो कि आपके interview performance पे निर्वर करता है कि आपको कितनी salary दी जाए उसके नीचे एक line लिकी हुई है click here on the link to join मैं इस mail में दिये गए link पे click नहीं किया क्योंकि मैं आपको बतादू 75% laptop या PC की hacking या virus का attack mail में दिये गए link के ही द्वारा होता है इसलिए जब तक ये confirm नहीं हो जाता है कि link पुरी तरह safe है तब तक उस link पर कभी भी click मत करे अब इस mail को बारी बारी से investigate करेंगे क्या ये mail fraud तो नहीं है इस mail को fraud होने का सक इस बात से जाता है कि 24 घंटे बीतने के बाद भी मेरे पास में company की ओर से कोई भी interview का call नहीं आया ये ध्यान देने वाली बात है कि कोई भी reporter company कोई भी अच्छी company candidate का अगर resume shortlist करती है किसी भी profile के लिए तो सबसे पहले company के HR या authorized person के द्वारा उसको call करके ये उससे confirm किया जाता है कि आपको इस profile के लिए हमने shortlist किया है क्या आप interested हैं अगर आप interested होते हैं तभी कोई company आपको mail करती है लेकिन यहाँ पे उल्टा था यहाँ पे मेरे पास में mail तो आ गई थी लेकिन कोई call नहीं आय थी इसलिए मुझे ये mail fraud लगा ऐल नेजर में दूसरा को इसके mail भेजने के समय को देखता हूँ तो यह है 15 जनवरी 11 दो पीम यानी रात की 11 बच के 2 मिनट पे रात में किस office से या किस HR की ओर से mail किया जाएगा तीसरा जो सबसे ज़्यादा मैं practice मिलाता हूँ वो है किसी भी आय हुए इस तरह के mail जहां पे मुझे सब होता है मैं उसके mail ID को चेक करता हूँ कि वो किस server से किस mail domain से भेजा गया है तो इसका mail ID है pppr at goindigocarriers.org.in ppr तो username हो गया जैसे मेरा कोई mail ID अगर है abc.xyz at gmail.com तो abc.xyz कोई भी हो सकता है आप भी अपना कोई कुछ भी आ सकते है pqr abc 123 तो यह तो अलग-अलग हो सकते हैं लेकिन mail server वो fix है gmail.com उसी तरीके से अगर हम देखें तो goindigocarriers.org इसमें fix है लेकिन इसके server को इसके mail server को देखें कहीं से भी नहीं सकता है कि यह mail fraud है अब बारी आती है इसके link को inspect करने की कि क्या यह link safe है या नहीं safe है तो सबसे पहले तो इस link के उपर click करने के बजाए mouse को लिया करके देखते हैं जब हम इसके उपर mouse को लेके गए तो left hand side में सबसे नीचे status bar पे एक link आता है हर browser में किसी भी link के उपर अगर आप mouse लेके जाएंगे तो वो link उस link में कौन सा address है कौन सा web address है वो उसमें दिखाई देता है तो यहाँ पर दिख रहा था http colon forward slash docs.google.com oblique forms यह एक तरीके से safe है क्यों Google कभी भी आपको virus नहीं भेजता है या किसी को virus भेजने नहीं देता है यह उनका अपना internal antivirus checking system है वो इस इसको पहले prevent कर देता है इसलिए यह तसलिव हुई कि यह link तो safe है अब बारी आती है इसके link को खोल के देखने की उस link को खोलने पर उसमें Google Docs में बना हुआ एक form खुलता है जिसके left and side में indigo का logo है और right and side में career का एक logo लगा हुआ है जिसका resolution बहुत low है जो किसी भी professional company में देखने को नहीं मिलता है नीचे बढ़ने पर इसमें एक form दिखता है जिसमें कि आपका नाम, mobile number, mail ID वगरा फीट करने के दी हुई है इसके अतरिक इस form में नीचे highlighted font में लिखा हुआ है Note, you have to deposit a security application fee of Rs.900 as a registration fee कि ये पुरितर से fraud है कि कभी भी reported company, एक अच्छी नामिक company कभी भी किसी भी candidate से पैसे नहीं लेती है किसी भी इंटे लिए या किसी भी joining के लिए इसमें जो पैसे मांगे गए थे, वो पेटी में मांगे गए थे अब इन सभी बातों से आप तो समझ गया होंगे कि ये एक fake interview call है और इसके उपर कुछ भी response करने के जरूरत नहीं है यहां तक तो अपने label पर चेक करने की बात हो लेकिन कभी-कभी ये हो सकता है कि आपके पास में कोई ऐसी mail आए जिसमें आपके इक confused हो जाए कि ये real है या fake है इस दुविधा की अवस्था में आप इस mail को company को भेज करके verify कर सकते हैं वो कैसे करेंगे मैं आगया बताता हूँ आपको मैं go indigo की official website पे गया वहां contact us का एक icon था जो कि generally हर website के साथ में होता है वहां पे क्लिक करके मैंने company का mail id निकाला और उस mail id पर मैं इनके interview call letter को forward कर दिया जिस mail id मैंने mail किया था वो mail id है corporate at go indigo.in applet authority at go indigo.in अब आप यहाँ देखिए इनका जो mail id है official mail id है go corporate at go indigo.in इने domain जो है जो mail domain है वो go indigo.in है जबकि मेरे पास जो mail आया था go indigo careers.org.in से आया था लगबग 2 घंटे के बाद 2 बच के 23 मिनट पे मेरे पास में indigo की ओर से जवाब भी आ गया thank you for your mail at the very outset we would like to clarify that indigo is not engaged in any unauthorized person or mediator to secure dash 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 इन्होंने यही बताया है कि जो mail किया गया है वो पुरितर से fraud है वो हमारी ओर से नहीं किया गया है इस प्रकार वीडियों बताये गए points को अगर आप ध्यान में रखें और थोड़ी समझदारी से काम लें तो interview के इस तरह के mail से होने वाले fraud से आप पुरी दरह से बच सकते हैं इस वीडियो में किसी भी point पर आपको गर समस्या है कोई confusion है या यह वीडियो के बारे में कोई भी सुझाओ है तो हमें comment करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो like करना मत भूलिए दूसरों को share करिए ताकि और वी लोग fraud से बच सकें और please चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा आपका बहुत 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 लिए